हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एवरीथिंग जी Stock Market चैनल पर। Netweb Technologies का जो IPO था उसमें हम लोगों ने अप्लाई भी किया था। आपने मेरी वो वीडियो देखी होगी जिसमें कंपनी के बारे में हम लोग ने सारी जानकारी ली थी, फुल रिव्यू किया था उस वीडियो में, और हम लोग ने अप्लाई भी किया था। मैंने भी पर्सनली दो लॉट से अप्लाई किया हुआ है, फैमिली मेम्बर के अलग अलग आईडियों से मैंने अप्लाई किया है, जिससे कि allotment के चांस बढ़ जाते हैं। अब हम देखने वाले हैं कि उसकी IPO की आज gmp क्या चल रही है और ये कब लिस्ट होने वाला है और कह-, कहाँ पर इसको चेक करना है कि हमको ये IPO मिला कि नहीं मिला। तो दोस्तों, कोई भी जो IPO रहता है उसकी जो खरीदी बिक्री है वो सुबह दस बजे से स्टार्ट होती है। वैसे तो नौ बज के पंद्रह मिनट पर मार्केट ओपन हो जाता है, लेकिन जो नए IPO की खरीदी बिक्री है वो सुबह दस बजे से स्टार्ट होती है। तो अभी हम सारी चर्चा इस वीडियो में करने वाले हैं। वो वाली वीडियो जिसमें हमने IPO अप्लाई किया था उसमें सारी चीज़ें बताई थी, कंपनी क्या काम करती है और हमको इसमें अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो हम लोग ने अप्लाई किया था। High computing solution company provide करवाती है क्लाउड सिस्टम वगैरह, बड़े-बड़े जहाँ कंप्यूटरों का काम होता है, स्टोरेज का काम होता है, वहाँ कंपनी काम करती है। सत्रह से उन्नीस तक ये IPO चला था और इसमें पाँच सौ रुपये का शेयर प्राइस था IPO का। अपर साइड ही अपन पकड़ के चलते हैं और तीस शेयर का ये लोट था। सत्रह से उन्नीस जुलाई तक हम अप्लाई कर सकते थे। अब जो इसकी allotment status है वो चौबीस तारीख को आपको पता चलने वाली है, यानी कि जब ये वीडियो बन रही है तो तेईस तारीख है और चौबीस यानी कि कल की तारीख को सोमवार को इसका allotment पता चलेगा। अगर आपको allotment होगा तो ऑटो क्रेडिट और ऑटो डेबिट, यानी कि पैसा अगर आपको अलॉटो, allotment IPO हो गया तो पैसा आपके अकाउंट से कट जाएगा, नहीं आपको allotment हुआ तो आपके अकाउंट में पैसा वापस आ जाएगा। पच्चीस तक ये सारी प्रक्रिया हो जाएगी, पच्चीस तक पैसा वैसा वापस आ जाएगा और जिनको भी शेयर मिलेंगे छब्बीस तारीख को शेयर डीमैट अकाउंट में आ जाएंगे और सत्ताईस तारीख को इसकी लिस्टिंग हो जाएगी एक्सचेंज पर। सत्ताईस तारीख को इसकी एक्सचेंज हो जाएगी। रिटेल कैटेगरी में पंद्रह हज़ार रुपये से अप्लाई किया है मैंने, एक अकाउंट से अपने अप्लाई किया और एक भाई के अकाउंट से अप्लाई किया है। आप भी अगर एक ही अकाउंट से अप्लाई करते हैं तो आप एक अकाउंट से अप्लाई ना करके दो तीन अकाउंट से अप्लाई करें, जिससे कि आपके IPO मिलने के चांस जो हैं बढ़ जाएंगे। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में upstox और Zerodha की लिंक दी गई है, दोनों में से किसी भी अकाउंट आप खोल सकते हैं upstox और Zerodha का, वहाँ से आप अलग-अलग IPO अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एंकर इन्वेस्टर के लिए तीस परसेंट का पोर्शन रखा गया था और क्यू आई बीज़ के लिए बीस परसेंट का पोर्शन रखा गया था। लेकिन हमको तो यहाँ पर रिटेल वाला पोर्शन देखना है कि रिटेल कैटेगरी के लिए कितना पोर्शन रखा गया था। तो रिटेल के लिए अच्छा खासा पोर्शन रखा गया था पैंतीस परसेंट का। तो यहाँ पर थोड़े से मिलने के चांस बढ़ जाते हैं पैंतीस परसेंट का जब पोर्शन रहता है। जैसे उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक में लगभग पचास परसेंट का पोर्शन था, तो उसमें मिलने के चांस जो हैं बढ़ जाते हैं, जिसमें से एक लोट मुझे मिला था एक आईडी से और दूसरे आईडी से लोट नहीं मिला था।
अब आगे हम बात करें तो ये IPO जो है यहाँ पर आप देखेंगे पंद्रह से सोलह गुना इसका जो टोटल सब्सक्रिप्शन है, पंद्रह टाइम्स ये पैन कार्ड के हिसाब से पंद्रह टाइम्स गुना ये सब्सक्राइब हुआ है, यानी कि पंद्रह से सोलह लोग में से एक व्यक्ति को ये IPO मिलने वाला है। सोलह आदमियों में से एक व्यक्ति को ये IPO मिलने वाला है, यानी हम सौ व्यक्ति में बात करें तो छः या सात लोग को ये IPO मिलेगा, तो अच्छी संभावना है, मतलब छः से सात परसेंट लोगों को ये IPO लगने वाला है, तो इसमें अच्छी संभावना है मिलने की। तो <clears throat> जैसे ही IPO मिल जाएगा, अब इसकी gmp क्या चल रही है वो देख लेते हैं। अगर IPO मिलता है तो, तो तीस शेयर का लोट है और इसको जो gmp है वो चार सौ रुपये के लगभग अभी चल रही है, यानी कि बारह हज़ार रुपये के लगभग इसमें आज की डेट में फ़ायदा बता रहा है अगर ये IPO हमको मिलता है तो। अगर इसमें gmp में कुछ उतार चढ़ाव भी आता है तो मिनिमम साइड में ग्यारह हज़ार रुपये मान के चलते हैं, दस ग्यारह हज़ार रुपये मान के चलते हैं। अगर जिनको भी IPO मिलेगा तो दस ग्यारह हज़ार रुपये तो उनके आराम से बनने वाले हैं। अब शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म की बात करें तो मैं तो इस IPO, अगर मुझे लोट लगता है कोई भी IPO का इसमें, तो मैं अभी फ़िलहाल इसको बेचकर और अपना प्रॉफिट बुक करने वाला हूँ और फिर बाद में देखेंगे इसमें लॉन्ग टर्म के लिए जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। वैसे कंपनी अच्छा है, काम भी अच्छा है, पर मेरी पर्सनली अभी राय है कि मैं इसमें शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बुक करने वाला हूँ। तो आपको मैंने IPO के चांसेस भी बता दिए। अब IPO लिस्ट कहाँ पर होने वाला है, तो लिंक इन टाइम की वेबसाइट पे IPO आने वाला है। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा, वहाँ पर जाके आप डायरेक्ट अपना पैन नंबर डाल के भी देख सकते हैं और डायरेक्ट आप गूगल में भी सर्च कर सकते हैं लिंक इन टाइम। तो लिंक इन टाइम की इंडिया प्राइवेट लिमिटेड पर जब आप जाएंगे तो यहाँ पर पैन नंबर पे ऑलरेडी टिक रहेगा। पैन नंबर से सबसे आसान होता है देखना। यहाँ पर जहाँ पर आइडिया फोर्ज का IPO है वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको IPO का नाम आ जाएगा। उसके बाद अपना पैन नंबर आप डाल सकते हैं और सर्च यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। और वैसे अगर सर्च करने वाला झंझट आपको नहीं चाहिए तो ऑटो क्रेडिट ऑटो डेबिट के मैसेज भी आ जाएंगे, उसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं। अगर मिलेगा तो पैसा कट जाएंगे और नहीं मिला तो पैसा रिफंड आ जाएगा। तो सारी चीज़ें इस IPO के बारे में हो गई। अब हम नेक्स्ट वीडियो में जो एक IPO आया हुआ है हॉस्पिटल का IPO, उसके बारे में हम सारी चर्चा करने वाले हैं, तो उसके लिए आप रेडी हो जाइए।